नमस्कार, मैं हूं नंदिनी, आप देख रहे हैं ThePhuljhari. आइए नजरें डालते हैं मुख्य खबरों पर। 20 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे। लोगों तक पहुंचने के लिए बीजेपी ने तैयार किया माइक्रो मैनेजमेंट प्लान। दहेज कुप्रथा को रोकने के लिए योगी का मास्टर प्लान तैयार, सरकारी कर्मचारियों को देना होगा प्रमाण पत्र। अखिलेश यादव ने कसा तंज, केंद्र की उज्ज्वला योजना हो गई है भुज्वला योजना, यूपी को बुल और बुलडोजरों से बचाना है। कोवैक्सीन के अप्रूवल प्रोसेस लंबा होने पर डब्ल्यूएचओ ने कहा प्रोसेस छोटा नहीं कर सकते। जम्मू में आर्मी कैंप में करीब दो रोहिंग्या पकड़े गए। रंजीत सिंह के मर्डर केस में राम रहीम को उम्र भर की सजा। बिग बॉस कैप्टेंसी टास्क में जया भानुशाली और तेजस्विनी का हुआ झगड़ा। अक्षय कुमार की सूर्यवंशी फिल्म का पहला सॉन्ग आयला रे आयला 21 अक्टूबर को होगा रिलीज। 22 अक्टूबर से पूरे राज्य में सिनेमाघर खुलेंगे। उद्धव सरकार ट्रांसपोर्टरों को आर्थिक मदद देगी। सीबीएसई ने 10वीं और 12वीं की बोर्ड की परीक्षा के पहले टर्म की डेट शीट की घोषणा कर दी है। कक्षा 12वीं के छात्रों के लिए 1 से 22 दिसंबर और कक्षा 10 के छात्रों के लिए प्रमुख विषय की परीक्षाएं 30 नवंबर से शुरू होंगी और 11 दिसंबर तक चलेंगी। चंद्रशेखर का मायावती को ऑफर, आप 2022 में हमारा साथ दें, हम 2024 तक आपको पीएम बना देंगे। लगातार चार दिन की तेजी के बाद आज तेल की कीमतों में बढ़त की राहत मिली है। बिल गेट्स की बेटी ने रचाई शादी, जेनिफर गेट्स की संपत्ति लगभग 20 मिलियन डॉलर यानी 150 करोड़ रुपए से ज़्यादा है। आरबीआई ने एसबीआई पर एक करोड़ और स्टैंडर्ड चार्टर्ड पर एक पॉइंट पचानवे करोड़ रुपए का जुर्माना ठोका। पंजाब में चर्च द्वारा धर्मांतरण कराए जाने के मामले सामने आने के बाद विश्व हिंदू परिषद ने मोर्चा खोला। सोने के भाव में लगातार वृद्धि देखने को मिली है। लखनऊ के सराफा बाजार में सोने चांदी की कीमतों में कल के मुकाबले बदलाव आया है। आज यहां 24 कैरेट सोने की कीमत अड़तालीस हजार तीन सौ तीस रुपये प्रति 10 ग्राम है, तो 22 कैरेट सोने का भाव चौवालीस हजार तीन सौ तीन रुपये प्रति 10 ग्राम है। भारतीय नौसेना को अमेरिका स्थित एरोस्पेस कंपनी बोइंग से ग्यारहवीं पनडुब्बी रोधी योधक विमान पी इक्यासी प्राप्त हुआ है। अदिति सिंह ने फिर से कांग्रेस से की बगावत। भाजपा के समर्थन से यूपी विधानसभा के उपाध्यक्ष चुने गए सपा के बागी विधायक नितिन अग्रवाल। किसानों का रेल रोको विरोध, पंजाब हरियाणा में 130 जगह पर 50 ट्रेनों की नाकाबंदी का असर पड़ेगा। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।